नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल पर। आज मैं आपको बलगम यानी कि कफ को प्राकृतिक तरीके से बाहर निकालने के लिए कुछ बहुत ही बेहतरीन घरेलू उपायों के बारे में बताने वाली हूँ। कफ अक्सर सर्दी और अन्य ऊपरी श्वसन संक्रमण की वजह से हो जाता है। ये ज़्यादा गंभीर स्वास्थ्य समस्या नहीं होती है, लेकिन अगर इसका इलाज समय पर ना किया जाए तो इससे ब्रोंकाई ट्यूब बंद हो सकती है। इससे सेकेंडरी ऊपरी श्वसन संक्रमण भी हो सकता है। बलगम की वजह से नाक बहना, सांस लेने में दिक्कत आना आदि समस्याएं हो जाती हैं। वहीं कुछ मामलों में कफ के कारण बुखार भी आ जाता है। कफ अगर समय पर ना ठीक किया जाए तो वो छाती में भी जमा होता चला जाता है। कफ से बैक्टीरिया, वायरस और सूजन रोधी कोशिकाएं बनती हैं, जिसकी वजह से संक्रमण बढ़ता जाता है। कफ को ख़त्म करने में काफ़ी समय लगता है दोस्तों, लेकिन कुछ प्रभावी घरेलू उपाय से आप कफ को बिना किसी नुकसान के जल्द से जल्द ख़त्म कर सकते हैं। तो आइए आज हम आपको बताते हैं कफ यानी कि बलगम को निकालने के कुछ घरेलू उपचारों के बारे में। इसकी जानकारी जानने से पहले सबसे पहले तो एक निवेदन उन लोगों से करना चाहूँगी जो आज पहली बार हमारे चैनल पर आए हैं। कृपया सब्सक्राइब का बटन दबाकर हमारी सदस्यता को ज़रूर ले लें ताकि आप हमसे जुड़े रहें, हमारे द्वारा दी गई जानकारी को रोज़ देख पाएँ और उनसे फ़ायदा भी उठा सकें। दोस्तों, अदरक में ऐसे बहुत से तत्व होते हैं जो बहुत सारी बीमारियों का सामना कर सकते हैं। इसके सेवन से सर्दी खांसी में फ़ायदा होता है और श्वसन प्रक्रिया भी ठीक हो जाती है। इसके अलावा दोस्तों, आप बलगम को प्राकृतिक तरीके से बाहर निकालने के लिए भी अदरक का इस्तेमाल कर सकते हैं। इसे इस्तेमाल करने के लिए 100 ग्राम अदरक को कूट लीजिए, 2 से 3 चम्मच शहद को उसमें मिला लीजिए। फिर इस पेस्ट को 2-2 चम्मच दिन में 2 बार लीजिए दोस्तों। इससे आपका बलगम प्राकृतिक तरीके से बहुत ही जल्दी बाहर आ जाएगा। इसके अलावा दोस्तों, सफ़ेद मिर्च का इस्तेमाल करके भी आप इस समस्या से राहत पा सकते हैं। इसे इस्तेमाल करने के लिए आधी चम्मच सफ़ेद मिर्च को अच्छी तरह से पीस लीजिए, फिर इसमें 1 चम्मच शहद को मिला लीजिए। इस मिक्सचर को 10 से 15 सेकेंड्स माइक्रोवेव कीजिए, फिर पी लीजिए। इसे पीते ही आपको फ़ौरन ही आराम मिलेगा दोस्तों। बलगम से पूरी तरह से छुटकारा पाने के लिए इस मिक्सचर को एक हफ्ते तक दिन में 3 बार ज़रूर लीजिए।
वहीं दोस्तों, गाजर जो होती है ना, वो भी बलगम को प्राकृतिक तरीके से बाहर निकालने के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद मानी जाती है। गाजर में विटामिन सी की प्रचुर मात्रा होती है। इसमें मौजूद एंटीऑक्सीडेंट तत्वों की वजह से ये आपके इम्यून सिस्टम को भी बढ़ाती है। इसके अलावा इसमें ऐसे बहुत से विटामिन्स और पोषक तत्व होते हैं जो कि खांसी और बलगम की समस्या को दूर करते हैं। इसे इस्तेमाल करने के लिए तीन से चार ताज़ी गाजर का जूस निकाल लीजिए, उसमें थोड़ा सा पानी और दो से तीन चम्मच शहद को मिला लीजिए। अच्छी तरह से इस मिश्रण को मिलाइए, फिर इस मिश्रण को एक दिन में दो से तीन बार पिए दोस्तों। इससे आपकी बलगम की समस्या बहुत ही जल्दी ठीक हो जाएगी। तो दोस्तों, आपको हमारे द्वारा दी गई यह जानकारी कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और आपको आज की जानकारी अच्छी लगी हो तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। अपना कीमती समय देने के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।